चलिए, बहुत ही सिंपल चैप्टर, चैप्टर का नाम क्या है? Cost of capital. Sir exam में कितने नंबर का आपका क्वेश्चन आ सकता है ये? सर टेन मार्क्स का तो आता ही आता है, और ये टेन टू फिफ्टीन मार्क्स का वेटेज रखेगा ये चैप्टर आपके एग्जाम के अंदर। पहली बात, हम एक एक करके पॉइंट समझते हैं कि cost of capital है क्या और क्या क्या सीखने वाले हैं, कैसे कैसे करने वाले हैं, सारी बातों को डिस्कस करेंगे। आज वाली क्लास में सिर्फ बेसिक बेसिक चीजों को देखेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कॉस्ट। कॉस्ट का मतलब यहां पे होता है हमारा खर्चा से, एक्सपेंस। किसी चीज का भी बोलते हो आप कॉस्ट बियर कर लिया तो वो क्या रहता है आपके लिए, खर्चा ही तो है। जो भी कॉस्ट हुआ आपका कॉस्टिंग बोल देते हो। सर यहां पे कैपिटल को समझना पड़ेगा। कैपिटल का मतलब क्या होता है? जनरली हमने कैपिटल टर्म को डिफाइन किया है या सीखा हुआ है अभी तक शेयर कैपिटल के रूप में, और शेयर कैपिटल के अंदर अगर देखा जाए तो ज्यादा से ज्यादा हमने सीखा हुआ है शेयर होल्डर फंड के रूप में। और भी सर आपको डिफाइन किया जाए तो आपने सीखा हुआ है कि सर इक्विटी शेयर कैपिटल होता है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल होता है और रिजर्व एंड सरप्लस होता है। यही सीखा हुआ है अभी तक आपने कैपिटल का मतलब देखा जाए तो। इससे ऊपर तो आपने अभी तो कोई सीखा नहीं, कैपिटल आप इसी को बोलते हैं। लेकिन financial management में कुछ चीजें, जो चीजें हम अकाउंट में सीखते हैं उससे थोड़ा अलग हो जाता है। यहां पे सर कैपिटल का मतलब क्या होगा? यहां पे अगर मैं बात करता हूं कैपिटल का मतलब तो देखते हैं कैपिटल का मतलब। एक तो कैपिटल यहां पे होगा equity share capital, equity share capital. दूसरा होगा यहां पे प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, और एक और कैपिटल होगा यहां पे जिसको हम कहेंगे डिबेंचर या फिर कहेंगे हम लोन। मैंने अभी कहा कि अकाउंट्स के अंदर, जैसे अभी मैंने यहाँ पे लिखा तो आपके माइंड में क्या है, सर डिबेंचर तो डेट है, कैपिटल कैसे बोल रहे हो? तो सर financial management के अंदर आपने डेट लेके क्या करा होगा? कैपिटल का मतलब financial management बताता है जितना पैसा आपने बिजनेस में लगाया हो, वेदर कहीं से भी लगाया वो कैपिटल है। कहीं से भी लगाया आपने, घर से पैसे लाए तो वो पर्सनल आपने पैसा लगाया, बाहर से कर्जा लेके लगाया वो भी बिजनेस के अंदर ही लगाया तो वो भी कैपिटल है। तो देखो इक्विटी तो घर का पैसा हो गया मालिक का, और प्रेफरेंस शेयर किसका हो गया हमारा, बाहर वाले का हो गया, मतलब वो भी मालिक ही है, थोड़ा सा मतलब आउटसाइडर मान लो। लोन भी हमने लिया होगा डिबेंचर, तो पैसा लेके कहां लगा दिया हमने, बिजनेस में। ये ट्रू है कि ये डेट है?
ये बात फैक्ट है कि ये डेट है, कर्जा है, लेकिन हम सीख रहे हैं तो कर्जा अगर देखा जाए तो आप मान के चलो, ध्यान देना, एक बिजनेस है, ठीक है, अगर मैं बात करूं बिजनेस की तो सपोज करो कि एक बिजनेस है और ऑनर, आपको पता है बिजनेस और ऑनर क्या है आपस में, सेपरेट लीगल एंटिटी सेपरेट है। इसने जैसे ही बिजनेस में पैसा लगाया तो आपने बोला सर ये क्या है, बिजनेस बोलेगा कैपिटल, तुम बोल लो मेरे लिए तो ये क्या है, एक तरीके का डेप्ट है। इसलिए तो बिजनेस को याद होगा आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इसको प्रोवाइड किया जाता था, देखा था। सिर्फ यही रीजन होता है अकाउंटिंग एंट्री में कि हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल उसको देते हैं। सेम मान लेते हैं किसी ने प्रेफरेंस शेयर कैपिटल से पैसा दिया तो वो भी इसके लिए क्या है, एक तरीके से डेप्ट है। सेम डिबेंचर ने दिया तो ये, तो अगर देखा जाए तो बिजनेस मेनली तीन लोगों से पैसे लेता है, तीनों का नाम अकाउंटिंग में भले ही कुछ हो, बिजनेस बोलेगा ये हम कैपिटल मान के चलेंगे। अब ये तीनों जो है वो फ्री में नहीं मिलेगा, अगर आप डिबेंचर लोगे तो उसके ऊपर आपको ब्याज देना पड़ेगा, तो फ्री में तो मिला नहीं। ऐसा हो नहीं सकता कि आप, मैं डिबेंचर के लिए आप पैसे इन्वेस्ट कर दो और आपको हम ब्याज नहीं देंगे, ऐसा नहीं होता कभी भी। प्रेफरेंस शेयर होगा तो उस पर हम आपको क्या देंगे, प्रेफरेंस डिविडेंड, और इक्विटी शेयर है तो उसको नॉर्मल डिविडेंड होता है हमारा। तो मान लेते हैं कि मैंने, अगर मैं सिंपल सी बात करूं तो इससे हमें इतना तो समझ में आ गया कि सर ये कैपिटल है। अगर मैं सिंपल सी बात करूं, मैंने इक्विटी से जो पैसा लिया बाहर से, वो मान लेते हैं सौ रुपए लिए, या सौ करोड़ मान लो आप, सौ रुपए कम लग रहा है तो। सर प्रेफरेंस शेयर से भी पैसा मैंने लिया, कितने, पचास रुपए। और सर मैंने डिबेंचर से भी पैसे लिए, कितने लिए मैंने, मान लेते हैं इससे सत्तर रुपए लिए। तो आप फाइनली बिजनेस के अंदर मैं बताऊं तो आप कितने पैसे लगा चुके, बोलोगे सौ, पचास और सत्तर, यानी दो सौ बीस रुपए बिजनेस के अंदर लग चुका है पैसा। अब इन दो सौ बीस पे आप डिबेंचर वालों को मान लेते हैं टेन परसेंट का रेट है, सपोज करो रेट क्या है हमारा टेन परसेंट का, तो आप इसके ऊपर क्या दोगे, इंटरेस्ट दोगे, कितने दोगे, सात। मान लेते हैं प्रेफरेंस डिविडेंड भी है टेन परसेंट, तो इस पे क्या दोगे आप, पीडी पांच। मान लेते हैं आपका अर्निंग पर शेयर, जैसे ईपीएस निकालते थे, एक प्राइस अर्निंग रेशियो भी होता है जो हम आगे सीखेंगे। मान लेते हैं कि इक्विटी पे भी आपने सब कुछ अगर कैलकुलेट किया तो छह परसेंट दिए हैं, तो इसके ऊपर भी आप डिविडेंड दोगे कितने, छह। तो आपको दो सौ बीस रुपए अगर बिजनेस के अंदर लगाया तो आपके ऊपर अगर मैं कॉस्टिंग की बात करूं तो कितनी कॉस्टिंग आ गई आपकी, अगर आप ध्यान से देखो दो सौ बीस लगाने के बाद आपकी कॉस्टिंग क्या आई, ये सारा यानी आप बोलोगे सर यहाँ पे कॉस्टिंग की बात करें तो अलग अलग कॉस्टिंग आ गई है, तीनों को प्लस कर देंगे और इक्वल टू कहोगे आप सर ये जो छह रुपए है ना, ये cost of capital तो होगा, तो कैपिटल में क्या है तीनों। अगर मैं से पूछे सर cost of capital बताइए तो मैं बोलूंगा अठारह रुपए है। इस कैपिटल को दो सौ बीस रुपए इंतजाम करने के लिए मुझे इस साल अठारह रुपए पे करने होंगे, तो ये मेरा क्या है, कॉस्ट है। अगर सर इंडिविजुअली बात करो तो मैं बोल सकता हूं कि कॉस्ट ऑफ इक्विटी, समझ रहे हो क्या बोल सकता हूं मैं, तो सर कॉस्ट ऑफ इक्विटी कितने, छह रुपए। मैं परसेंटेज के टर्म्स में बात नहीं कर रहा, मैं अमाउंट के टर्म्स में बात कर रहा हूं। परसेंटेज पे भी अगर आ जाए तो कितने, छह परसेंट है। सेम ऐसे प्रेफरेंस शेयर की बात करें तो प्रेफरेंस शेयर पे भी कॉस्ट कितने का है, टेन परसेंट के टर्म में टेन परसेंट, वैसे पांच रुपए और यहां पे सात रुपए। तो ये क्या है हमारा सारा, ये सारा हमारा क्या है, कॉस्ट ऑफ अलग अलग नाम भी है। और cost of capital पूछा जाए तो आप बताओगे सर अठारह रुपए। मैं सिंपली एक समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से ले रहा हूं। अगर ओवरऑल cost of capital पूछोगे तो दो सौ बीस पे अगर आप अठारह की पेमेंट करते हो तो परसेंटेज के टर्म्स में मुझे जानना हो तो क्या करेंगे, परसेंटेज के टर्म में मैं रखूंगा ऊपर एटीन डिवाइडेड बाय इनटू में क्या निकल के आया बताइए, कैलकुलेटर लाए तो एट पॉइंट एट परसेंट, बस वन एट आ गया, एट पॉइंट वन एट परसेंट। तो सर cost of capital कितना हो गया, eight point one eight percent. Chapter का थीम यही है cost of capital, जो आपका in the terms of percentage हो चाहे कोई भी टर्म्स हो, आपका कितना खर्चा हो रहा है कैपिटल को। तो अब यहां पे सबसे पहले बात समझे कैपिटल क्या है। कैपिटल का मतलब क्या है यहाँ पे, इक्विटी, प्रेफरेंस और डेट तीनों। क्या एग्जामिनर आपसे cost of capital पूछ सकता है? चैप्टर का नाम है तो डेफिनेटली पूछेगा ही पूछेगा। क्या कॉस्ट ऑफ इक्विटी पूछ सकता है? जी हाँ, कॉस्ट ऑफ इक्विटी भी पूछा जा सकता है, कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर भी पूछा जा सकता है और कॉस्ट ऑफ डेप्ट भी पूछा जा सकता है। तो इन सभी को अगर मैं लिखूं ना, जैसे कॉस्ट ऑफ इक्विटी तो थोड़ा बड़ा हो जाएगा, जैसे अगर मैं बात करूं तो अगर मैं लिखूं तो लिखना पड़ेगा पूरा कॉस्ट ऑफ इक्विटी, ठीक है, ये पूरा लिखना पड़ेगा। तो स्टैंडर्ड वर्ड है जो financial management के अंदर डिफाइन है, इन सभी का कुछ एब्रीविएशन यानी कह लो कि एक छोटा सा नाम है, जिस नाम के ऊपर एग्जामिनर भी पूछेगा कि ये नाम बताओ, एग्जामिनर कभी नहीं बोलेगा cost of capital निकालो, छोटे वाला नाम भी ले सकता है। तो हर किसी का क्या क्या नाम है चलिए देख लेते हैं। हर किसी का नाम भी जो आपको याद रखना है, ये भूलना नहीं है ये नाम बिल्कुल भी। तो हर किसी का क्या क्या नाम है चलिए, अगर हम इसका नाम बात करें तो इसको बोलते हैं सर के से कैसे छोटा नाम हुआ? यहाँ पे कॉस्ट को डिनोट किया जाएगा के से, ना कि सी से, financial management में, ठीक है ना। किससे डिनोट करेंगे हम? के से, ये ध्यान रखना है। तो शॉर्ट फॉर्म में अगर मैं बोलता हूँ के ई फाइंड करिए तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी से आपको पता चलेगा यहाँ, और कैपिटल नहीं लिखना आपने, के ई ऐसे ही लिखना है। Sir cost of preference share पूछा जाए तो पता ही क्या होगा इसका शॉर्ट फॉर्म? केपी, ठीक है। अगर आपसे कॉस्ट ऑफ डिबेंचर पूछा जाए तो क्या होगा? केडी। यानी सर इस पॉइंट के साथ साथ हमें तीन नए नाम भी पता चले एब्रीविएशन के तरीके से कि सर केपी भी बोला जा सकता है, केडी भी बोला जा सकता है, के ई भी बोला जा सकता है। तो आप मुझे बताना, अगर आपको इसका आंसर कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालना ना आ रहा हो, कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस निकालना आता है, कॉस्ट ऑफ डेट निकालना आता है, यानी एक पॉइंट नहीं आ रहा लेकिन दो पॉइंट आपको फाइंड करना है, तो क्या cost of capital निकाल सकते हो आप? नहीं निकाल सकते हम, क्योंकि हमें जब तक तीनों नहीं पता चलेगा तब तक हम कैपिटल का कॉस्ट, यानी आपको कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैसे निकाला जाता है वो भी सीखना है, समझ रहे हो ना। कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर कैसे निकाला जाता है वो भी सीखना है, और कॉस्ट ऑफ डेप्ट कैसे निकाला जाता है वो भी सीखना है। जब पहले तो हमें क्या होगा, सबको इंडिविजुअली कैसे कैसे परसेंटेज के टर्म्स में कैलकुलेट करते हैं वो सीखेंगे। जब ये तीनों इंडिविजुअली सीख लेंगे तो सबको हम ऐड करके भी सीखने वाले हैं। तो जब ऐड करके सबको सीखेंगे तो उसका नाम हो जाएगा cost of capital. इंडिविजुअली सीखेंगे, मैंने बोला चलो मैं आज प्रेफरेंस शेयर का कॉस्ट निकालना सिखा रहा हूं, तो आप क्या बोलेंगे, हम क्या सीख रहे हैं, केपी। क्या निकालना सीख रहे हैं हम? तो हम एक एक करके सीखेंगे। मैं पहले नंबर पे आपको ये सिखाने वाला हूं। सबसे पहले मैं क्या सिखाऊंगा, कॉस्ट ऑफ डिबेंचर, जिसको केडी बोलते हैं। मैंने लोन लिखा, लोन के साथ साथ एक और होता है यहाँ पे बॉन्ड। बॉन्ड और डिबेंचर में कोई फर्क नहीं होता नॉर्मली, गवर्नमेंट और प्राइवेट, अब हर कोई कंपनी है तो बॉन्ड भी कहते हैं। और कई बार आप देखोगे केडी के जगह पे केबी भी लिखा हो सकता है, यानी कॉस्ट ऑफ बॉन्ड हो सकता है, ठीक है। तो यहां तक में हम सबसे पहले क्या स्टार्ट करने वाले हैं, केडी। केडी का मतलब आपने बताया सर, केडी का मतलब है कॉस्ट ऑफ सर डिबेंचर कह लो, लोन कह लो, या फिर आप बॉन्ड कह लो, सबका मतलब एक ही है और सब निकलेगा एक ही तरीके से। तो इसके अंदर कोई दो राय या फिर आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि सर ये कैसे निकलेगा, ठीक है ना। सब एक ही तरीके से निकलने वाला है, मतलब एक ही रहेगा फॉर्मूला, जो एक जगह यूज होगा सब जगह यूज होगा। अब डिबेंचर, अब डिबेंचर ना दो तरीके के होते हैं, ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा आपने। हालाँकि रूल के हिसाब से और लॉ के हिसाब से देखा जाएगा तो जो दूसरा डिबेंचर जो मैं आज बताने वाला हूं वो हट चुका है, लेकिन एफएम में सीखना पड़ेगा। एक होता है हमारा रिडीमेबल, एक होता है हमारा इररिडीमेबल। नाम कहीं ना कहीं आपने सुना होगा। रिडीमेबल का मतलब क्या है, जैसे आप मुझे दो पांच सौ रुपए डिबेंचर के रूप में, मैं आपके पांच सौ रुपए वापस करूंगा। कब करूंगा आज ही तय होगा, जिस दिन मैं पैसे लूंगा। तो आपके जब मैं पैसे वापसी कर रहा हूं तो आपका डिबेंचर रिडीम हो रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे, रिडीमेबल। रिडीमेबल। एक ऐसा हो सकता है मैं आपसे पांच सौ रुपए लूं और मैं आपको बोलूं मैं सिर्फ और सिर्फ आपको ब्याज दूंगा और आपके पांच सौ रुपए कभी जिंदगी में आपके वापस नहीं किए जाएंगे, आपको ब्याज ही मिलता रहेगा। तो ये कौन सा हो गया, इररिडीमेबल, जिसको रिडीम ना किया जा सके। अब रियल लाइफ में देखो, अगर मैं बोलता हूं आप मुझे पांच सौ रुपए दो, लाइफ में कभी आपके पांच सौ वापस नहीं होंगे, हाँ ब्याज मैं देता रहूंगा, तो आप बोलोगे सर हमें पैसे नहीं देने हैं, यही होगी कहानी। तो सरकार ने इररिडीमेबल वाला पॉइंट खत्म कर दिया है कंपनी लॉ के हिसाब से, लेकिन financial management में अभी भी बहुत पुरानी पुरानी कंपनी है जो ऐसे इशू कर रखा है अभी, तो हमें दोनों ही सीखना पड़ेगा फिलहाल के लिए। तो यहाँ पे अगर बात करें तो दो पॉइंट निकल के आता है, कौन कौन सा होगा, अगर हम बात करें तो एक होगा हमारा, एक होगा हमारा रिडीमेबल और एक होगा इररिडीमेबल। तो पहले मैं इररिडीमेबल की बात कर रहा हूं। इररिडीमेबल सर, इररिडीमेबल में कैसे करना है नहीं करना है देख लेते हैं। इररिडीमेबल में कैसे, मैं पहले पूरा कॉन्सेप्ट कर दूं। के कॉस्ट है, बिल्कुल हाँ के कॉस्ट है, और कह रहा है सर कंफर्म कर आर लेते हैं, के आर लेते हैं, क्या कह रहे हैं, हाँ के कॉस्ट है, जो भी डाउट होगा मैं लूंगा, पहले अभी देख तो ले, स्टार्ट तो करने दो मुझे। सर रिडीमेबल का कहानी समझते हैं, यानी आप क्या सीख रहे हो, कॉस्ट ऑफ डेप्ट। तो मैं फॉर्मूला जो यहां लिखूंगा वो होगा K D, K D is equal to आपका इंटरेस्ट और वन माइनस टी और डिवाइडेड बाय, डिवाइडेड बाय करेंगे हम एनपी।
सर टी क्या है यहाँ पे बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी कोई बच्चा पूछे, टैक्स। सर इंटरेस्ट तो इंटरेस्ट ही है, वन अभी समझ में आ जाएगा क्यों करते हैं। एनपी क्या है sir? Net proceed. Sir NP का फुल फॉर्म लिखने के बाद भी समझ नहीं आया तो नेट प्रोसीड्स क्या होता है हमारा? नेट प्रोसीड्स होता है जैसे सौ रुपए का डिबेंचर है, सौ रुपए का डिबेंचर है, एक डिबेंचर सौ का, तो आपका एक डिबेंचर का वैल्यू सौ रुपए नेट प्रोसीड्स है। अगर आपने डिबेंचर को डिस्काउंट पे इशू किया है, सौ का डिबेंचर है, दस परसेंट के डिस्काउंट पे इशू किया है, तो बताओ कस्टमर से कितना लोगे आप? तो नेट प्रोसीड्स नब्बे है। सौ रुपए का डिबेंचर आपने एक सौ दस में इशू किया है, दस परसेंट प्रीमियम पे किया है, तो नेट प्रोसीड्स क्या माना जाएगा? एक सौ दस। तो आपको, आपको समझ में आ गया नेट प्रोसीड्स क्या है, जो एक डिबेंचर के बदले आपसे पैसे मिलेंगे। प्रोसीड्स का मतलब होता है रिसीव करना या सेल्स बोलते हैं नॉर्मली। जो एक डिबेंचर के बदले आपको मुझसे मिलने वाला है उसे क्या बोलेंगे? नेट प्रोसीड्स। ठीक है, नेट प्रोसीड्स कैसे निकलता है हम इसको आगे भी डिस्कस करेंगे। इसके ऊपर एक पॉइंट और है जो कि मुझे लेना है। अब हमारा मेन मेरा टॉपिक है ना सर, ये हर बार हर जगह पीछे भी देखा था, इंटरेस्ट में वन माइनस टी का क्या है प्रॉब्लम और वन माइनस टी क्यों किया जाता है, टैक्स को माइनस क्यों किया जाता है। मैं आपके सामने एक कंपनी की पी एंड एल को लेके आता हूं, सिंपल वाला पी एंड एल मैं बना रहा हूं जिससे आपको इजीली समझ में आ जाए। कॉस्ट का मतलब क्या बताया था? खर्चा बताया था सिंपली। कॉस्ट का मतलब बताया था सिंपली कि एक्सपेंस होता है। मैं सिंपल एक पी एंड एल आपके सामने लेके आता हूं और इस पी एंड एल में देखना, यहां जीपी मैं सिंपल जो आपको पता है हजार रुपए, जीपी हजार रुपए है। और एक चीज बताऊं, financial management का जो कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है हमेशा कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से होता है, क्योंकि डिबेंचर कहां होंगे, इक्विटी शेयर कहां होंगे, प्रेफरेंशियल कंपनी। ऐसा नहीं कि पार्टनरशिप में भी आप लगा दो इसे, कहां लगेगा ये? कंपनी में। तो सर कंपनी के लिए मैंने यहां पे एक पी एंड एल बनाया है, तो कंपनी का जब होगा तो आप हमेशा याद रखना कंपनी के ऊपर टैक्स जो लगता है वो सीधा सीधा तीस परसेंट लगता है, ये मान के चलना है आपने। कितना लगता है? चाहे कंपनी सौ रुपए भी कमाएगी ना तो कितने परसेंट टैक्स लगेगा? तीस परसेंट। मैं इसलिए बता रहा हूं, कुछ बच्चों के माइंड में होता है कि सर ढाई लाख रुपए कमाएंगे तभी तो टैक्स देंगे, वो होता है इंडिविजुअल के केस में। कंपनी के केस में क्या होता है, आप एक रुपया भी कमाओगे तो तीस परसेंट टैक्स देना पड़ेगा, वहां पे कोई ऐसा नहीं है कि बेसिक एग्जम्पशन लिमिट है। ठीक है, हजार रुपए कंपनी का जीपी था और कंपनी का सैलरी था यहां पे मान लेते हैं छह सौ रुपए। आप मुझे बताइए कि कंपनी के पास जो नेट प्रॉफिट आया होगा वो क्या आया होगा। कंपनी के पास नेट प्रॉफिट जो आया है वो आया है चार सौ रुपए। थोड़ी देर के लिए सेकंड वाले पार्ट को हटा देते हैं। चार सौ रुपए नेट प्रॉफिट आया। अब आप सरकार को चार सौ रुपए पे दोगे टैक्स, टैक्स का रेट मैंने बताया तीस परसेंट, देखते हैं कौन जवाब देता है, टैक्स अमाउंट क्या आएगा। आपने प्रॉफिट कितना कमाया? चार सौ, जवाब भी आ गया सर एक सौ बीस। कितने आएंगे? आप मुझे बताओ कंपनी के पॉकेट में वैसे कितने पैसे आए थे? चार सौ। चार सौ में तो एक सौ बीस गवर्नमेंट को ही देना पड़ गया, तो कंपनी के पास नेट में कैश कितना बचा होगा? यानी कहने को मेरी कमाई कितनी है चार सौ रुपए, और मेरे पास बचा कितना? दो सौ अस्सी। यहां तक समझ में आ रहा है? क्लियर है? चलते हैं एक और इसी पी एंड एल को मैं लेके चलता हूं यहां पे, और इस पी एंड एल को एक और मैंने बना दिया पी एंड एल, एक और पी एंड एल लेके चलते हैं। बस आप सिंपली मुझे जवाब देना, आपको समझ में आ जाएगा कि सर वन माइनस टी क्यों किया जाता है। एक सौ बीस ये आ गया। अगेन मेरा जीपी कितने, सैलरी, अब मैं एक खर्चा और डालना चाहता हूं यहां पे, ठीक है, इंटरेस्ट मैं डालना चाहता हूं यहां पे, खर्चे की बात करें तो मैं यहां पे एक और खर्चा डाल देता हूं जिसका नाम है इंटरेस्ट, और मैंने यहां लिखा इंटरेस्ट, खर्चा बढ़ गया, और इंटरेस्ट लिखा मैंने मान लेते हैं सौ रुपए का। अब मेरा नेट प्रॉफिट क्या आएगा? तीन सौ। मेरा खर्चा कितने का बढ़ा बताओ जरा? सौ रुपए का। अब मुझे टैक्स इस पे भी देना पड़ेगा, तो बताइए टैक्स क्या होगा? मेरा खर्चा सौ रुपए का बढ़ गया है, तो नॉर्मल इंसान कहेगा भाई पहले आपके पॉकेट में आते थे दो सौ अस्सी, सौ का खर्चा और बढ़ गया, अब कितने आएंगे? एक सौ अस्सी। यही समझ में आता है। टैक्स कितने का होगा? तीस परसेंट नाइन्टी का, नाइन्टी माइनस करोगे तो आपके पास जो कैश बचेगा आपके पॉकेट में, आपने क्या देखा कि सर पहले कितना कमा रहे थे, सौ का खर्चा बढ़ा तो कमाई कितनी हो जानी चाहिए, लेकिन यहां पे कितना आ रहा है दो सौ दस।
अब सर ये 210 का बेनिफिट आ रहा है और कितने का फर्क आ रहा है आपके सोच में और इसमें कितने का फर्क आ रहा है बताओ। आपका सोच कहता है और नॉर्मली देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ तीस रुपए का फर्क आ रहा है। सिर्फ और सिर्फ कितने का फर्क आ रहा है? तीस रुपए का फर्क आ रहा है, है ना? कितने का फर्क है? तीस का। आप एक चीज हमेशा ध्यान रखना, इसका मतलब हमारा जो खर्चा हमें दिख रहा है कि सर सौ रुपए का खर्चा है, एक्चुअलिटी में ये सौ का खर्चा नहीं है, ये सत्तर का है। कितने का खर्चा है? तभी तो आप ये दो सौ अस्सी में से अगर सत्तर माइनस करोगे तब आपका रिजल्ट कितना आएगा, तभी तो आप जवाब दे पाओगे। इसका मतलब सर जो पी एंड एल में जितने रुपए जाते हैं वो खर्चा नहीं होता, नहीं होता। उसके ऊपर हमें जितना परसेंट सरकार को टैक्स देते हैं, जितने परसेंट, वो बेनिफिट मिल जाता है, बच जाते हैं। अगर आप यहाँ पे सौ रुपए का खर्चा डाल रहे हो तो प्रॉफिट भी कम हुआ कितने का? सौ रुपए से। अगर सौ रुपए से प्रॉफिट कम हुआ तो टैक्स भी तो कम वाले अमाउंट पे दोगे। यानी जितना खर्चा आप डालते जाओगे तीस परसेंट टैक्स के नाम का बचता जाएगा आपका। समझ रहे हो बात को? इसलिए कहा जाता है कि सर इंटरेस्ट अगर सौ रुपए है ना आपका, तो इसको वन माइनस टी कर दीजिए, क्योंकि आपको खर्चा इंटरेस्ट का सौ रुपए दिख रहा है, लेकिन वो सौ रुपए का खर्चा नहीं है। जैसे ही वन माइनस टी करते हैं तो जवाब क्या आता है? सौ, वन माइनस में जीरो पॉइंट थ्री करते हैं तो ये आता है आपका जवाब। तो यही तो कह रहा हूं कि आपको खर्चा सौ है, लेकिन आप खर्चा कितना मानेंगे यहां पे? सत्तर। क्योंकि हम सीख रहे हैं cost of capital, actual cost कितना पड़ रहा है, आपके पॉकेट से कितने निकल के जा रहे हैं वो बताना है हमें, ना कि वो पैसा बताना है जो दिख रहा है। तो अगर देखा जाए भले ही आपका सौ रुपए का खर्चा है, तो सर सौ रुपए के खर्चे से हमारा प्रॉफिट भी कम हुआ। जब प्रॉफिट कम हुआ तो तीस परसेंट का हमें सरकार को टैक्स कम देना पड़ेगा, और तीस परसेंट बेनिफिट हुआ, सौ खर्चा डाला, तीस परसेंट हमें सरकार को टैक्स कम देना पड़ रहा है, जिससे सौ में से तीस माइनस करके एक्चुअल खर्चा कितना आ गया मेरा? सत्तर रुपए। सिर्फ इस कारण की वजह से हम क्या कर देते हैं, इंटरेस्ट जितना भी निकला है वो तो दिख रहा है, लेकिन इसको पी एंड एल के अंदर डालेंगे, तीस परसेंट बचेगा, तो अल्टीमेटली इसको वन माइनस जब टी करेंगे तो हमारा ये आ जाएगा। यहां तक समझ में आया? बताइए, यहां तक समझ में आया? एक बार मैं दोबारा से एक एग्जांपल और ले लेता हूं इसी के अंदर, मैं इसी के अंदर एक एग्जांपल और लेता हूं, आप बताना कितने का खर्चा है। मुझे सिर्फ वन माइनस टी समझाना है, ठीक है। मान लेते हैं सपोज करो मैं अब यहां पे दो खर्चे, सैलरी के बाद एक और खर्चा डाल देता हूं, जैसे सपोज करो मैंने डाल दिया स्टेशनरी का खर्चा सौ रुपए या दो सौ रुपए, तो नेट प्रॉफिट कितने का आया? दो सौ रुपए। अब दो सौ रुपए आपको नेट प्रॉफिट है, लेकिन आपके पॉकेट में दो सौ रुपए में से पहले तीस परसेंट सरकार को देना होगा जो कि सिक्सटी है, आपके पॉकेट में कितना आया? एक सौ बीस का, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस, ठीक है। दूसरे साइड आते हैं सेम, अब मुझे बिना टैक्स निकाले बताइएगा, सेम पॉइंट है, यहां पे भी स्टेशनरी का खर्चा है, स्टेशनरी का खर्चा दो सौ है, मैंने एक इंटरेस्ट का भी खर्चा डाल दिया सौ रुपए का, मेरा नेट प्रॉफिट आ गया सौ का ना। अब बताइए मेरे पॉकेट में जो जाएगा वो कितने जाएंगे? पहले आपका कमाई था एक सौ चालीस का, सौ रुपए का खर्चा बढ़ गया है, तो आपके पॉकेट में अब कितना जाएगा? तो जवाब आएगा, अगर यहां देखा जाए तो सौ रुपए आपने कमाए, तीस परसेंट टैक्स होगा आपका तीस रुपए, तो आपके पॉकेट में कितना गया? सत्तर। पहले की कितनी कमाई थी? एक खर्चा आपने बढ़ाया सौ का, लेकिन उसकी वजह से आपकी इनकम कितनी हो गई? सत्तर। तो आपके इनकम खर्चा सौ का बढ़ा, लेकिन आपके ऊपर एक्चुअल जो बर्डन आया ना खर्चे का, वो सौ रुपए का नहीं आया, वो कितने का आया? सिर्फ सत्तर रुपए का। सिर्फ मैं इसके अंदर ये बताना चाहता हूं, तो ये सत्तर रुपए आ गया। और ये सत्तर रुपए यानी मैं ये बताना चाहता हूं सर, जो पी एंड एल के अंदर आपको खर्चा दिखता है ना, वो खर्चा हमारा कॉस्ट होता ही नहीं, क्योंकि अल्टीमेटली तीस परसेंट क्या मिल जाता है? बेनिफिट। इसलिए कंपनी वाले में जब भी जाओगे ना तो वो हर चीज का पक्के में बिल लेंगे। क्या दिक्कत आप दो, हम तो पी एंड एल में डालेंगे, पी एंड एल में डालेंगे तो खर्चा तो है ही, तीस परसेंट भी बचेगा हमारा। तो इसलिए सिर्फ और सिर्फ क्या किया जाता है, वन माइनस टी। पहले देखिए ये पॉइंट समझ में आया, ये पॉइंट समझ में आया कि वन माइनस टी क्यों किया जाता है। डिवाइडेड बाय क्या करा है मैंने, एनपी। एनपी क्या होता है सर? नेट प्रोसीड्स। जैसे सौ रुपए लिए तो सौ, नब्बे लिए तो नब्बे, एक सौ दस लिए तो एक सौ दस। इसमें कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इसके बाद नेट प्रोसीड्स का ना एक और वर्ड आता है यहां पे, Flotation cost. Flotation cost क्या होता है हमारा? फ्लोटेशन कॉस्ट वर्ड है फ्लोट, आपने ट्वेल्थ में पढ़ा है, ट्वेल्थ में इसमें बीएसटी पे क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि फ्लोटेशन कॉस्ट क्या है बताइए। तो फ्लोटेशन कॉस्ट का मतलब होता है फ्लो, फ्लो का मतलब है यहाँ पैसा, इनफ्लो और आउटफ्लो, कैश फ्लो करा है, उस फ्लो से बना है फ्लोटेशन। पैसे को आपको लेने में, इनफ्लो करने में कितना खर्चा एक्स्ट्रा पड़ा। सिंपल बात करें, बैंकर से पैसा लोगे लोन, वो बोलेंगे सर लोन लेना है तो प्रोसेसिंग चार्ज लगेगा आपका, फाइनेंस कराने जाओ आपका जीरो परसेंट इंटरेस्ट है, बहुत बड़ा बड़ा जीरो लिख के डालेंगे वो। आप दस हजार का फोन है, हाँ तो आपको बस दो सौ रुपए लगेंगे एक्स्ट्रा। तो आपने एक तरीके से दस हजार रुपए का कर्जा लिया तो दो सौ रुपए जब आपने एक्स्ट्रा दिया तो किस नाम पे लिया उसने? फाइल चार्ज, प्रोसेसिंग चार्ज, अलग अलग हर कोई नाम बताते हैं। तो इस खर्चे को जो ऊपर से हमें देना पड़ता है, जो कि मेंशन नहीं होता कहीं भी, उसे बोलते हैं फ्लोटेशन कॉस्ट। मान लेते हैं कि सौ रुपए का मुझे डिबेंचर इशू करना था, सौ रुपए में मुझे ब्रोकर, ब्रोकर जो भी था, ब्रोकर को दो रुपए देना पड़ गया, जिसने, क्योंकि मैं डिबेंचर बेचने बैठा, एक साल तक बैठा रहा, कोई खरीद ही नहीं रहा। एक व्यक्ति आया, बोला मैं तुम्हारे डिबेंचर बिकवा देता हूँ, मैंने बोला बिकवा दो, बोला मेरा क्या फायदा है, मैंने बोला दो परसेंट कमीशन मिलेगा। आपको पता होगा अंडर राइटर कमीशन होता है, डिबेंचर भी आता है उसमें। तो उसने बोला कि दो परसेंट कमीशन लूंगा मैं बिकवा दूंगा। वैसे दो परसेंट नहीं होता कमीशन, कमीशन मैक्सिमम होता है इसके अंदर जो होता है वो टू पॉइंट फाइव परसेंट। मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूं, दो परसेंट कमीशन मैं दे दूंगा। सर दो परसेंट अगर कमीशन दे दोगे तो सौ पे जैसे ही आपसे सौ रुपए कहीं भी जाएगा वो, उसके इतने कनेक्शन है, वो मार्केट के अंदर गया और उसने बोला इस कंपनी के डिबेंचर खरीदो फायदे में रहेगा, और वो मार्केट में जानता है उसको, उसके कहने पे सब खरीदने लग गए। मान लेते हैं कि मेरे हजार रुपए के डिबेंचर बिक गए, तो मेरे पॉकेट में हजार नहीं रहेगा, वो आ जाएगा बोलेगा मैंने तुम्हें हजार रुपए बिकवा दिए, अब लाओ मेरा क्या कमीशन लाओ, तो उसको कमीशन दो परसेंट दूंगा, हजार रुपए का दो परसेंट कितना हो जाएगा बीस रुपए, तो मेरे पॉकेट में बचे कितने नौ सौ अस्सी। तो जो मैं कॉस्टिंग निकालूंगा, अगर ब्याज मैं दे रहा हूं दस परसेंट तो दस परसेंट मैं हजार पे नहीं दे रहा, एक्चुअल देखो यहां पे वो वाली चीजें नहीं दिखना जो कि हमें दिख रहा है, हमें एक्चुअल कैलकुलेशन पे जाएंगे। आपने जो ब्याज दिया वो तो नौ सौ अस्सी पे भर रहे हो, क्योंकि आपके पास कर्जा पॉकेट में रिसीव कितना हुआ है। अब इसी पे हम दस परसेंट ब्याज दे रहे हैं, सिंपल सी बात है। लेकिन नॉर्मली क्या होता है, हजार ब्याज लिया और हजार में आप दस परसेंट तो सोच लेते हो कि हजार पे हम ब्याज दे रहे हैं, ऐसा नहीं है, आपको कैलकुलेट करना होगा नौ सौ। तो सर फ्लोटेशन कॉस्ट क्या होता है, एक्स्ट्रा जो भी एक्सपेंस होता है ना वो।
Extra expense kind of क्या क्या हो सकता है, ब्रोकरेज हो सकता है, क्या हो सकता है हमारा ब्रोकरेज हो सकता है, कमीशन हो सकता है जो देते हैं हम किसी को, तो वो सारा इसके अंदर कह सकते हैं कि अलग से पैसा खिलाना जो पड़ता है हमें बैंकर्स को, फिर लोन लेते हैं तो वो किसमें आ जाता है, फ्लोटेशन कॉस्ट में। आप मुझे देखो फॉर्मूला समझने के लिए आप मुझे सिंपल सी एक बात का जवाब देना। मान लेते हैं कि मुझे सौ रुपए का उधार मिला है, सौ रुपए का मुझे कर्जा मिला और मैंने कमिटमेंट कर दिया कि मैं दस परसेंट ब्याज दूँगा। तो सिंपल देखा जाए सौ रुपए के कर्जे पे दस परसेंट ब्याज दोगे सर दस रुपए होगा आपका, दस रुपए देना है, लेकिन कॉस्टिंग की अब बात करते हैं। सर सौ रुपए का जब मैंने कर्जा लिया तो मुझे क्या करना पड़ा, अपने फ्रेंड को मुझे पांच रुपए का खिलाना पड़ गया उसको, ठीक है। <laughs> तो अल्टीमेटली मैंने सौ का कर्जा लिया, फ्रेंड को कितना खिलाना पड़ा मुझे, तो मेरे पॉकेट में कितना आया, नाइन्टी फाइव। अगर मैं आपसे पूछूँ ना इंटरेस्ट, भले ही आप कितना दोगे, आप दोगे इंटरेस्ट कितने, आप इंटरेस्ट देने वाले हो दस, आप इंटरेस्ट दोगे कितना, लेकिन जो वो इंटरेस्ट कैलकुलेशन होगा सर वो दस परसेंट आपको दिख रहा है, लेकिन वो दस परसेंट नहीं है। आपने बोला सर इंटरेस्ट कितना है, दस रुपए, जिससे मैंने कर्जा लिया उसे तो दस परसेंट पे दूँगा, उसे अगर बोलूँगा यार पांच रुपए मैंने फ्रेंड को खिला दिया, साढ़े नौ रुपए दे देता हूं आपको, ऐसा हो सकता है? वो बोलेगा भैया मुझे पूरा दस दो। कॉस्टिंग की बात करते हैं सर, मुझे दस रुपए का ब्याज पड़ रहा है कितने पे, नाइन्टी फाइव पे, रेट निकाल लो ये ग्यारह परसेंट समथिंग जाएगा कुछ भी। तो कहने को ब्याज कितने परसेंट है, दस, लेकिन पेमेंट कितना कर रहे हो, दस से कहीं ज्यादा। इसलिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं नेट प्रोसीड्स। क्वेश्चन देखेंगे बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन रहेगा। तो नेट प्रोसीड्स का मतलब क्या होगा सर, नेट प्रोसीड्स में जितना पैसा आपके पॉकेट में आएगा वो। अब मुझे बताना नेट प्रोसीड्स कितना होगा, एक क्वेश्चन मैं पूछ लेता हूं, मुझे फटाफट से बताना। मान लेते हैं डिबेंचर जो है वो सौ रुपए का है, ठीक है, डिस्काउंट दिया मैंने दस परसेंट। हमेशा याद रखना जब भी परसेंटेज डिस्काउंट होता है हमेशा फेस वैल्यू पे होता है। और मैंने ब्रोकर को कमीशन भी दिया, ब्रोकर को कमीशन भी दिया और ब्रोकर को कमीशन दिया पांच परसेंट, ये भी हमेशा फेस वैल्यू पे होगा। ब्रोकर को कमीशन भी दिया मैंने कितने, पांच परसेंट, ये भी किस पे होगा, हमेशा फेस वैल्यू पे होगा। और रेट जो है हमारा वो है दस परसेंट। मैं इंटरेस्ट का कितना पेमेंट करूँगा, पहले तो ये जवाब दो, इंटरेस्ट का पेमेंट कितना करूँगा जिससे मैंने कर्जा लिया होगा, कितना पेमेंट करूँगा मैं। आपसे मैंने कितने लेने हैं, मैंने कितने का डिबेंचर बोला, सौ का। डिस्काउंट पे दिया अलग बात है, डिस्काउंट पे दिया है तो आपने मुझे मेरे पॉकेट में कितने रुपए दिए होंगे, नब्बे आ गए जी मेरे पॉकेट में। नब्बे के बाद पांच परसेंट मैंने ब्रोकर को दे दिया तो मेरे पॉकेट में अल्टीमेटली ना हाँ करते करते कितने पहुँचे, आपको पिचासी रुपए। अब मैंने बोला सर आपको मुझे ब्याज देना है, लेकिन आप बोलोगे सर डिबेंचर के आगे दस परसेंट लगा रखा है तो आप तो मुझे इस दस परसेंट पे और इंटरेस्ट आपने बताया ना कि सर यहाँ इंटरेस्ट जो होगा वो दस रुपए होगा, इंटरेस्ट कितना होगा? तो एक देखो ये जो है ना रेट जो दस परसेंट दिख रहा है ये झूठ है। सच वाला रेट बताऊं क्या होगा? सर एटी फाइव रुपीज दे रहे हो और दस रुपए का ब्याज दे रहे हो तो आप रेट निकलेगा जो कि कितने निकल के आ रहा है, सच वाला ये इंटरेस्ट है, क्योंकि आपके पॉकेट में जितना आया और जितना पैसा दे रहे हो ब्याज निकाल लो, बहुत सिंपल सी बात है। पॉकेट में आए पिचासी, ब्याज मैं दूंगा कितने, दस रुपए, तो पिचासी रुपए पे अगर मैं दस रुपए का ब्याज पेमेंट कर रहा हूं तो मेरा रेट कितना पड़ा, इलेवन पॉइंट, लेकिन कहने को कितना है, तो ये तो झूठ है ना। इसी तरीके से आप देखते हो ना, बैंकर बोलते हैं ना कि पता नहीं क्या क्या चार्ज लगा देते हैं, ये लगा देते हैं दस परसेंट, आप तो ये दस परसेंट माइंड में कैलकुलेट करके बैठते हो, वो सारा कैलकुलेट करके बारह तेरह परसेंट पहुंचा देता है आपके पास, ठीक है। तो पहले आपको बताओ इसमें समझ में आया ये? चलिए पीछे आ जाते हैं। तो यानी अभी तक हमने देखा कि एक हमारा रिडीमेबल होगा डिबेंचर। रिडीमेबल का फॉर्मूला क्या होता है, मैंने आपके सामने ये फॉर्मूला लिख रखा है रिडीमेबल का। सर ये है हमारा रिडीमेबल का फॉर्मूला, सिंपल सी बात है। और रिडीमेबल का फॉर्मूले की बात करें, इसके अंदर कुछ बेसिक टर्म्स है जो कि आपको देखने थे। इसका कोई काम नहीं है, मैं इसे हटा देता हूं ताकि मैं ले पाऊं आपके लिए दूसरा वाला पार्ट। फिर क्वेश्चन भी देखेंगे प्रैक्टिकल। दूसरा पार्ट कौन सा था सर? दूसरा पार्ट है, एक रिडीमेबल है, इररिडीमेबल था, अब रिडीमेबल। सर रिडीमेबल और इररिडीमेबल में मैंने फर्क तो पहले ही बता दिया। यानी एक क्वेश्चन मैं सिंपली पूछूं तो जो पार्ट हमारा, जो पार्ट हमारा रिडीमेबल होगा तो मुझे पहले से पता होगा आपके पैसे रिटर्न करने हैं। यानी मैं अगर आपसे सौ रुपए लूंगा, अगर मैं आपसे सौ रुपए लेता हूं तो मुझे आज ही बताना पड़ेगा मैं आपके पैसे दूंगा पांच साल के बाद। ये बताना पड़ेगा ना मुझे कब पैसे दूंगा मैं आपको, पांच साल के बाद, तीन साल के बाद, दो साल के बाद। अगर ऐसा कोई आपको मिलता है लोन जब मैं ले रहा हूं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है जब कभी भी आप पैसे दोगे, आप अपने फ्रेंड को ही पैसे देते हो, ये लो भाई एक हजार रुपये ले लो बाद में दे देना, तो पहला क्वेश्चन होगा लौटाओगे कब तक, तभी मैं दूंगा। यानी यहां रिटर्न का डेट होगा और यहां पे रिटर्न का डेट, तो सर रिटर्न का डेट होगा तो यहां पे देखना फॉर्मूला क्या बनता है, यहां पे बनेगा केडी, ध्यान से देखना और इस फॉर्मूले को समझना है, कुछ बड़ा फॉर्मूला नहीं है। इंटरेस्ट वन माइनस टी One minus T divided by NP, ये तो सर सेम हो गया, plus RV minus NP divided by N, divided by N, या फिर मैं इस फॉर्मूले को और थोड़ा इजी कर देते हैं, थोड़ा इजी कर देते हैं, plus RV minus NP इसके डिवाइडेड बाय एन और इसके whole divided by RV plus NP divided by two into में हंड्रेड। ये केडी है। अब इसमें हर एक का टर्म समझते हैं सर ऐसा क्यों है, और सच्चाई देखोगे तो ये कोई मुश्किल नहीं है, ये ऐसा होना ही था तभी होगा। पहली बात तो आपको ये बात तो पता चल गया, ठीक है। अब आपका रिडीमेबल वैल्यू क्या है, पहले पूरे एब्रीविएशन लिख देते हैं। आरवी का मतलब है रिडीमेबल वैल्यू, इसको कई बार बी जीरो के नाम से भी जानते हैं हम। एनपी का मतलब पता ही है पहले आपको, नेट प्रोसीड। नेट प्रोसीड्स का मतलब सर फेस वैल्यू माइनस में या प्लस में जो भी हो, इंट्रा या डिस्काउंट या प्रीमियम, और साथ के साथ फिर और माइनस हो जाता है फ्लोटेशन कॉस्ट, जिसको एफसी नाम दे दिया, ठीक है। एन क्या है सर, मैंने बोला था आपको मैं डिबेंचर आपके पांच साल बाद वापसी करूंगा, तो एक साल है ना यहाँ पे टाइम, तो आपको पता है मैथमेटिक्स में भी एन हमारा होता है नंबर ऑफ, ठीक है, सबका एब्रीविएशन। आई क्या है हमारा इंटरेस्ट, वन माइनस टी पता है हमें, plus R V N P divided by N, और R V N P divided by two का कुछ नहीं है, इन टू में हंड्रेड करेंगे परसेंटेज आएगा। मुझे ये वाला पोर्शन समझाने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि ये हम ऑलरेडी समझ चुके हैं। मुझे जो समझाना है वो समझाना है मुझे पोर्शन कौन सा, ये समझाना है सर ये क्यों जोड़ा आपने इसमें, क्या रीजन है जिसकी वजह से आपको जोड़ना पड़ा। तो समझते हैं इसको क्यों ऐड करना पड़ गया।
सपोज करिए मैंने आपसे एक हजार रुपए कर्जा लिया, तो ये हो गया मेरा एक हजार कर्जा लिया, ना मैंने कोई कमीशन दिया, ना ही मैंने कोई ब्रोकरेज दिया, कुछ भी नहीं दिया, तो ये हो गया मेरा एनपी। और मैं आज ही बताऊंगा कि आपके पैसे मुझे रिटर्न करने हैं। अगर मैं बोलूं हजार रुपए दे दो और पांच साल बाद मैं आपको नब्बे लौटा दूंगा, तो ऐसा होगा क्या? नहीं हो सकता, आप दोगे ही नहीं कर्जा। तो हजार रुपए लिया है मैंने और पांच साल बाद जब भी आरवी होगा, या तो मैं सेम वैल्यू लौटाऊंगा तब एग्री करोगे, या फिर ज्यादा। तो ऐसा हो सकता है कि मैं आपसे प्रॉमिस करूं कि मैं आपको रिटर्न जो करूंगा, तो इसे बोलेंगे रिडीमेबल वैल्यू। पहले इन दोनों का मतलब और समझिए। जो पैसे आपको लौटाना है वो है रिडीमेबल वैल्यू, और जो पैसे मुझे मिले हैं वो है नेट प्रोसीड्स। तो अल्टीमेटली अगर मैं बात करूं तो मुझे मिला हजार और मुझे लौटाना है ग्यारह सौ, और जो मुझे ग्यारह सौ रुपए लौटाना है वो मान लेते हैं दस साल बाद लौटाऊंगा मैं, और रेट जो मुझे मिला है ना वो दस परसेंट का मिला है, ठीक है ना, समझना। मैंने आपसे कर्जा हजार लिया तो दस परसेंट का रेट मिल गया। तो अगर मैं इंटरेस्ट की बात करूं तो आप बोलोगे सर आपका इंटरेस्ट है हजार पे दस परसेंट कितने रुपए, एक तो ये सौ रुपए का खर्चा है मेरा जो कि जाएगा जाएगा, और साथ के साथ मेरा खर्चा लास्ट टाइम पे मुझे एक्स्ट्रा देना पड़ेगा जो कि कितना होगा, सौ। कहीं सौ सौ में कंफ्यूजन हो रहा है तो मैं इसको बारह सौ कर देता हूं। अगर सौ सौ में कंफ्यूजन है तो मैं इसको बारह सौ रुपए कर देता हूं, ठीक है। मैं लौटाऊंगा बारह सौ, तो एक्स्ट्रा कितना देना पड़ रहा है मुझे, पहले इस बात को समझिए आप। यानी सर सिंपल सी तो बात है, आपने मुझसे हजार रुपए लिए तो हर साल का मेरा एक खर्चा क्या पड़ता जाएगा इंटरेस्ट का सौ, और पांचवें साल एक और खर्चा मेरे पास आ जाएगा क्या, दो सौ। तो आप जब कॉस्ट निकाल रहे हो तो कॉस्ट आप क्या उस दो सौ रुपए को भूल जाओगे जो फ्यूचर में दोगे? उन सभी को कंसीडर करके आप कॉस्टिंग बताओगे ना कि आपका कर्जा लेने का एक्चुअल खर्चा क्या आ रहा है। तो सर सौ रुपए तो हर साल का खर्चा है, और जो रेट निकालते हैं ना हम, हमेशा रेट निकलता है पर एनम के हिसाब से। ये जो दो सौ रुपए का खर्चा है, जो ये दो सौ रुपए का हमारा खर्चा यहां पे दिख रहा है, बताओ कितने साल में खर्चा होगा ये दो सौ? दस साल में। तो अगर दो सौ रुपए आपका दस साल में खर्चा है तो एक साल का खर्चा आपका होगा बीस। तो हर एक साल का खर्चा बताओ कितना बनेगा? सौ ये जा रहा है, बीस ये भी हर साल डिवाइड हो गया है ना, समझ पा रहे हो? तो हर साल का खर्चा भले ही आपको इंटरेस्ट का सौ है, लेकिन आप एक तरीके से मान के चलोगे 120 है। खर्चा कितने का है? ये बात समझ में आई तो फिर मैं आगे फॉर्मूले पे चलूंगा। फिर अगर मैं आपसे रेट पूछूं ना तो रेट बोलोगे सर आपसे मैंने लिए थे हजार, हजार पे मुझे 120 हर साल देना पड़ रहा है, तो वो रेट तो झूठ है जो 10% है, एक्चुअल रेट तो है हमारा कितने परसेंट? मैं इंटरेस्ट को भी टैक्स को कंसिडर नहीं कर रहा अभी। बताइए पहले यहां तक बताइए, समझ में आया ये जो छोटी सी कहानी मैंने बताई, यहां तक समझ में आया? अब आप ध्यान से देखिए आपने क्या करा, खर्च, इसी खर्चे को मैं फॉर्मूले में पुट करता हूं, देखना कितना आसान फॉर्मूला है। इंटरेस्ट इसमें आपने जोड़ दिया, क्या जोड़ा सर आपने इसमें? एनपी, आरवी कितना था 1200, ये आरवी है ना रिडीमेबल वैल्यू, और इसमें माइनस किया आपने क्या, एनपी, एनपी कितना था 1000, डिवाइड आपने कर दिया इसको किससे, 10 से। इसका मतलब है सर हर साल का आपके ऊपर कितना बर्डन पड़ रहा है जो कि निकाला आपने, यही तो कैलकुलेशन करा है यहाँ पे। और इंटरेस्ट आपका कितना था 100, तो आपने जमा करके बता दिया आपका खर्चा कितना है 120। समझ में आया? तो सर अब देखिए यहां पे फॉर्मूला इंटरेस्ट और ये एक साल का खर्चा है, ये समझ पा रहे हो एक साल का कैसे? क्योंकि आपको जितना पैसा आपने देना है, जो था हमारे यहां 1200, कितने मिले 1000, एंड डिवाइड कर दिया तो एक साल का एक्स्ट्रा इंटरेस्ट तो जा ही रहा है भाई मेरे पॉकेट से, एक्स्ट्रा जो मुझे पेमेंट करना होगा वो भी आ गया। Divided by RV plus NP divided by two. अगर देखा जाए ना तो हम बात करें ना खर्चे की, हमारा लोन का, तो लोन अमाउंट तो सर ऐसा हो गया, कहीं पे हजार रुपए का खर्च कर्जा दिख रहा है, कहीं पे 1200 का कर्जा दिख रहा है, यही हो रहा है ना। एक्चुअल आपके ऊपर लोन कितना, रिटर्न कितना करना है आपको 1200, तो कहीं पे आपको जब लिया था तो हजार दिख रहा है, रिटर्न करते टाइम पे कितना दिख रहा है, इसको हम एवरेज करके ले लेते हैं। तो अगर एवरेज मैं करूं इसको तो डिवाइडेड बाय क्या करूंगा 2, तो आपका जो एक्चुअल एक्सपेंस आएगा वो कितने आएंगे कि आपका ऑन एन एवरेज 1100 रुपए का कर्जा हमेशा चल रहा है। इसलिए यहां पे फॉर्मूले में क्या किया गया है, फॉर्मूले में क्या किया गया है, आरवी प्लस एनपी बटे में वन माइनस टी। मुझे समझाने की जरूरत नहीं, हमने बहुत टाइम उस पर स्पेंड कर दिया है। अब फॉर्मूले को देखिए, कोई है क्या ऐसा बेतुका फॉर्मूला तो नहीं लग रहा मुझे, ये पूरा लॉजिकल लग रहा है, जिसके अंदर आपका जितना ब्याज गया और फ्यूचर में जितना आपको खर्चा देना है उस खर्चे को भी टोटल एक साल का खर्चा डिवाइडेड बाय आपने नेट प्रोसीड्स वगैरह कर दिया इंटू हंड्रेड किया, तो एक एग्जैक्ट रेट निकल के आएगा जो कि इंटरनल रेट एक तरीके से वो निकल के आएगा। बताइए कोई दिक्कत इसमें? इसके ऊपर एक क्वेश्चन देख लेते हैं सिंपल, यहां तक बताइए कोई दिक्कत है? नहीं। इसके ऊपर एक छोटा सा क्वेश्चन देखते हैं सर, इसके ऊपर एक क्वेश्चन देखा जाए, ये रहा क्वेश्चन।
अभी केडी सीख रहे हैं ना हम, केडी के ऊपर ही है, दोनों पार्ट आ जाएगा इसमें, एक इररिडीमेबल वाली भी बात कर रहा है और, और को दूसरी बात कौन सी कर रहा है, ये कहता है कि Kamini limited is planning to raise 100 crore, 100 crore रुपए का कर्जे का है, बाय रेजिंग 13% डिबेंचर, 13% का ब्याज देना होगा, 100 rupees each at a discount, उसे जो पैसा मिला है डिस्काउंट पे, the underwriting expense expected to 4%, कहने का मतलब है जब हमने पैसा लिया तो 4% का एक्स्ट्रा खर्चा भी देना पड़ा, याद करो फ्लोटेशन कॉस्ट है, ठीक है। Find out cost of debenture, debenture का कॉस्ट बताइए क्या पड़ रहा है each, each of the following cases. If debenture irredeemable, एक तो ये बताइए, अगर if debenture redeemable at the end of 10th year at a five fifteen percent premium, दोनों बातें होगी, दो, जो दो चीजें देखा था दोनों चीजें हो गया। टैक्स रेट यहाँ पे दे रखा है उन्होंने और यहाँ बोल दिया शॉर्टकट, कोई शॉर्टकट मेथड नहीं है, जो करेंगे वही शॉर्टकट ही चल रहा है, ठीक है ना। ये एग्जाम में आया हुआ है 2010 में, और कितने नंबर का आया था सर? 7.5 नंबर का। सिर्फ 2 पॉइंट सॉल्व करो, 7.5 नंबर मिलेंगे आपको। तो पहले केस की बात करें हम, पहले केस की, तो सर जब हमारा इररिडीमेबल होता है केडी, जब हमारा केडी क्या होता है इररिडीमेबल, तो उसके अंदर होता है KD is equal to 1 minus में, अ, इंटरेस्ट, इंटरेस्ट 1 माइनस में T divided by NP into में 100। तो पहले केस के हिसाब से देखा जाए सर इंटरेस्ट रेट 13% है, फेस वैल्यू आपका अगर 100 है तो इंटरेस्ट तो 13 ही होगा ना। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि एक डिबेंचर के इंटरेस्ट पे आप सारा कैलकुलेशन कर लें या पूरे 10 करोड़ पे करें, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आपका एक डिबेंचर पे लूँगा तो वही सब पे जाएगा। तो कितने होंगे 13 divided by net proceed. Sir net proceeds कितने कै-, कैसे निकालेंगे सर? नेट प्रोसीड्स में 100 रुपए का तो था डिबेंचर, जिसमें हमें डिस्काउंट पे देना पड़ा 10 रुपए, ये घट गए, और मुझे कमीशन और देना पड़ गया 4%, 4 रुपए ये भी घट गए। तो अल्टीमेटली मेरे पॉकेट में कितने आए 86। तो यहाँ पे आ जाएगा 86 इनटू में आ जाएगा 100। रेट बताइए क्या आया। अच्छा टैक्स तो रह गया, हाँ टैक्स हमारा फायदा देता है, 1 माइनस टैक्स, तो 1 माइनस 0.35। अब इंटू 100 करिए और बताइए क्या आया। अब इंटू 100 करके बताइए क्या आ रहा है।
Nine point eight zero eight two percent. तो देखिए आपको तो वैसे दिखने को तो लग रहा है तेरह परसेंट पे, लेकिन कंपनी बोलेगी भाई तुम्हें तेरह परसेंट पे तुमने नहीं लिया, तुम्हारा जो बन रहा है ब्याज वो टोटल वो बन रहा है तुम्हारा एक्चुअल nine point eight two percent का कॉस्टिंग है आपकी कैपिटल का, ना कि थर्टीन परसेंट। दूसरे पर आ जाते हैं सर, अगर हमारा कौन सा हुआ, चलिए पहले डाउट ले लेते हैं इस पे। Nine point eight two, nine point eight two, अभी एक ही साथ डाउट ले लेंगे। 86 कैसे आया, ये रहा ना 86, 86 देख लो कैसे आया। सौ रुपए का फेस वैल्यू था, क्वेश्चन में कह रहा था कि मेरा डिबेंचर एक जो होगा वो सौ रुपए का होगा, ये देखो कह रहा था, और दस रुपए डिस्काउंट पे दूंगा तो दस रुपए वो माइनस कर दिए, चार रुपए का कमीशन दूंगा चार रुपए वो माइनस कर दिए, तो अल्टीमेटली मेरे पॉकेट में आए छियासी, तो छियासी पे कॉस्टिंग निकलेगी, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं second part. Sir second part में क्या है, इररिडीमेबल वाला। तो इररिडीमेबल वाले का केडी का फॉर्मूला क्या है सर, सिंपल सा फॉर्मूला था उसका, तो क्या था, इंटरेस्ट वन माइनस में टी और इसमें प्लस कर देते थे RV minus NP divided by two, एक साल का खर्चा और हाँ सॉरी नंबर ऑफ ईयर था, हाँ नंबर ऑफ ईयर एन, एक साल का खर्चा आरवी प्लस में एनपी डिवाइडेड बाई टू और इसमें मल्टीप्लाई। चलिए सर इंटरेस्ट क्या है, सर इंटरेस्ट तो दस ही रहेगा, तेरह सॉरी इंटरेस्ट थर्टीन रहेगा, वन माइनस टी करें one minus zero point three five, ये वाला हिस्सा सॉल्व हो गया। प्लस कर लेते हैं सर, प्लस में RV redeemable value, redeemable value का मतलब है जितना रिटर्न करोगे, तो सर आपका सौ रुपए का डिबेंचर है तो आप सौ दे रहे हो या एक्स्ट्रा दे रहे हो। क्वेश्चन कह रहा है हम आपको रिटर्न करेंगे, जोड़ दीजिए इसमें पंद्रह, एक मिनट रुकिए, नहीं स्विच ऑन करना भूल गया था मैंने। हाँ जी देखिए विजुअल है, फटाफट बताइए विजुअल है या नहीं है तो मैं आगे चलूं। यस ठीक है। तो सर आरवी कैसे निकाला, आरवी मतलब रिडीमेबल वैल्यू, आपको साफ साफ दिख रहा है सर सौ रुपए का डिबेंचर था और रिडीमेबल किस पे होना है, क्वेश्चन में खुद ही कहता है सर रिडीमेबल जो होना है वो होना है फिफ्टीन परसेंट के, तो पंद्रह रुपए जोड़ दिया तो रिडीमेबल वैल्यू सर आ गया एक सौ नेट प्रोसीड्स यही वाला कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, या यहाँ करके दिखा दूँ। नेट प्रोसीड सर होगा सौ रुपए का था, दस रुपए का डिस्काउंट कट गया, चार रुपए का कमीशन आ गया। अब कुछ बच्चों को दस रुपए कैसे समझ में नहीं आ रहा तो मैं इधर लिख देता हूँ जी, सौ रुपए के ऊपर दस परसेंट का डिस्काउंट माइनस करिए पहले, जो भी आएगा उसके अंदर और भी माइनस क्या कर देना है आपने, इसमें और भी माइनस करना है, पहले दस परसेंट माइनस करिए फिर माइनस करिए चार परसेंट। हमेशा जो परसेंटेज कैलकुलेट होगा, कुछ बच्चे ऐसा सोच सकते हैं कि दस माइनस करके नब्बे के ऊपर चार परसेंट क्यों नहीं निकाल रहे, तो मैं बोल रहा हूं जब भी परसेंटेज होता है हमेशा किस पे होगा, फेस वैल्यू पे होगा, इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए यहां से हमने निकाला तो यहां पे आ गया आरवी, आरवी बताया सर 115, नेट प्रोसीड्स बताया आपने 86 डिवाइडेड बाय एन, एन कितना था 10, इसको डिवाइड कर देते हैं, क्या होगा आपका नेट आरवी 100 प्लस, अच्छा 115, 115 प्लस 115 प्लस 86 डिवाइडेड बाय 2 इंटू में 100। फटाफट से कैलकुलेट करके बता दीजिए क्या आ रहा है। इधर निकाल दिया मैंने ये, फटाफट कैलकुलेट। पहले इसको सॉल्व करेंगे आप, मैं सॉल्व करने का ही बताता हूं। पहले इस वाले पोर्शन को सॉल्व करिए, क्या आ गया एक एक करके बताना, सभी को पता चल जाएगा। पहले इस वाले पोर्शन को सॉल्व करिए, इस वाले हिस्से को, तो क्या आ रहा है ये 8.45, धीरे धीरे करना है। अब इस वाले हिस्से को सॉल्व करिए, कितने आ रहे हैं 2.9। अब डिवाइडेड में इस हिस्से को सॉल्व करिए 45, इस हिस्से को सॉल्व करिए 115 186 डिवाइडेड, सॉरी 86 डिवाइडेड बाय 2, क्या 100.5। अब इसको सॉल्व करिए, आंसर भी आ गया 11.2%, 29 बच्चे बता रहे हैं, कुछ बता रहे हैं 2, कोई बात नहीं, 9 भी है क्या आगे? हाँ 29 है ना, चलिए 29 लिख दिया, कोई दिक्कत। तो आज हमने कौन सा कॉन्सेप्ट देखा? आज हमने देखा कि किस तरीके से हम किसी भी डिबेंचर का कॉस्ट निकालेंगे। अगर बॉन्ड होता तो बॉन्ड का भी ऐसे निकलेगा। बॉन्ड के बाद मैं बात करूं, अगर आपका लोन होता तो लोन का भी ऐसे ही निकलेगा। बताइए इसमें, आप बताइए कोई डाउट है तो फिर कोई एक और क्वेश्चन और देख लेते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं।
नहीं आगे केपी का क्वेश्चन है, कर लिया डन। एक क्वेश्चन करने के लिए दूं आपको, फॉर्मूला लिखोगे पहले। 2.9 कैसे आया ये सॉल्व, इसको सॉल्व करने पे आप सब नहीं बताया, मेरे पास तो कैलकुलेटर भी नहीं। अच्छा ये वाला, ये इसको सॉल्व, मैंने एक एक करके सॉल्व किया ना, नहीं आ रहा। ठीक है, फटाफट से आपको फॉर्मूला लिखना है, पहले पहले फॉर्मूला लिखना है। आप एक काम करो, मैं कौन सा क्वेश्चन दूंगा उसका फॉर्मूला लिख लो, फिर मैं अभी देख लेता हूँ। मेरे पास जो क्वेश्चन है वो 12% डिबेंचर 100 रुपये each percent discount redeemable after the expiry, मैं ये वाला दूंगा, ये फॉर्मूला लिख लो आप। अब कई बार बुक के अंदर मैं सॉल्यूशन जो दूंगा नोट्स के अंदर, या जो बच्चा 10 ईयर खरीदेगा उसके अंदर कई जगह पे आरवी को बी जीरो से भी डिनोट करते हैं, मतलब एब्रीविएशन के नाम बदल जाते हैं। दो एब्रीविएशन यूज होता है हमेशा financial management में। मैं ये वाला यूज करता हूँ, कहीं पे थोड़े अलग होंगे तो वो आपको समझ के मैनेज कर लेना है बस। एक बार लिख लिया फॉर्मूला, क्वेश्चन दिखाएं, दिखाया जाए क्वेश्चन, बस एक फॉर्मूला लिखना है, ये वाला लिखो बस, पूरा नोट नहीं करना। ये आपके 10 ईयर के ही क्वेश्चन को मैंने अरेंज करवाया था और वही हमारे आज काम आ रहा है। और भी क्वेश्चन होंगे इसमें, आपको जो करना है सर वो क्वेश्चन करना है, इसको पढ़िए ध्यान से, सिर्फ ये वाला हिस्सा करके दिखाना है, सिर्फ थर्ड पार्ट दिख रहा है हर किसी को, सिर्फ थर्ड पार्ट करके दिखाना है, फिर आंसर थर्ड का दिख तो नहीं रहा, अरे आंसर भी दिख रहा है, पूरा नहीं दिख रहा। <laughs> इसको नीचे कर देते हैं, सही बोल रहे हैं। लो भाई थर्ड पार्ट, आंसर नहीं देखना।
अब देखो यहाँ कंपनी ने बोला दस लाख, तो फेस वैल्यू सौ है तो सौ पे ही सारा काम कर सकते हो आप, जरूरी नहीं है पूरे पे निकालो। एलसीएम, एलसीएम की कोई जरूरत नहीं है, सीधा अलग अलग कर सकते हो, एलसीएम की कोई जरूरत नहीं है वहां पे। आप जो फॉर्मूले में एलसीएम की बात कर रहे हो वो जरूरत नहीं है एलसीएम की। फॉर्मूला नहीं लिख पाए तो सामने भी फॉर्मूला आपको दिख रहा है, जिसको फॉर्मूला नहीं लिख पाए देखो ऊपर फॉर्मूला दिख रहा है आपको, वही फॉर्मूला मैंने लिखा हुआ है। केपी, वहां केपी नहीं है तो वही फॉर्मूला, ये केपी का है बस, या इसका फॉर्मूला कैसे, चलो अब देखो, अब लास्ट में देखना क्या निकलता है यहाँ पे। आंसर बताइए। ये क्वेश्चन 2014 में आया था, तीनों के अलग अलग पोर्शन पूछे गए थे और ये 10 नंबर का क्वेश्चन आया हुआ था।
बंदे ने मौका निकाला।
Seven.
क्या आंसर आया? एक आंसर मेरे पास आया है नाइन पॉइंट सेवन ज़ीरो, अभी लिखेंगे नहीं। एक बच्चे का और आ गया, क्या आया? नहीं आ रहा, करूं मैं? चलिए कुछ बच्चों दिया, यहीं पे कर दे, यहीं पे कर देता हूँ, ठीक है। आंसर भी दिख ही रहा होगा, सिक्स एट है, देख लेते हैं क्योंकि सारे क्वेश्चन तो सॉल्व किए हुए हैं पहले से।
चलिए क्वेश्चन में क्या कहता है, कंपनी का फंड कुछ भी था, ट्वेल्व परसेंट था, तो इंटरेस्ट सिंपल सी बात है बारह आएगा। पर डिबेंचर हंड्रेड रुपीज ईच है, टेन परसेंट डिस्काउंट पे था, तो हम यहाँ पे निकाल लेते हैं क्या, आपका नेट प्रोसीड्स निकाल लेते हैं। अगर मैं बात करूँ नेट प्रोसीड्स की तो नेट प्रोसीड्स निकाल लेते हैं। ठीक आ रहा है, चलो कोई दिक्कत नहीं, देख लेते हैं। आपका फेस वैल्यू जो क्वेश्चन में है सर वो है सौ रुपए का। एनपी की बात करें तो क्वेश्चन में क्या कहता है कि आपने डिबेंचर इशू किए हैं कितने परसेंट डिस्काउंट पे, तो नाइन्टी आ जाएगा, क्योंकि कोई कमीशन वगैरह तो देना नहीं है। तो नेट प्रोसीड्स क्या आ गया, नाइन्टी आ गया। सात साल के बाद वापसी करना है, कहता है the debenture are redeemable after the expiry of कितने साल, तो आरवी कुछ भी नहीं बताया तो आरवी हंड्रेड ही रहेगा, क्योंकि हमें सौ रुपए ही वापस करना है। यहाँ ये तो नहीं बोला ना कि प्रीमियम पे करो, समझ रहे हो। सौ फॉर्मूला लगा दें सर, फॉर्मूला क्या कहता है हमारा, K D is equal to, K D is equal to interest one minus में T plus RV plus NP, नहीं माइनस, यहां माइनस आएगा, RV minus NP divided by two, RV plus NP divided by two. हाँ नंबर ऑफ ईयर आएगा, कर रहे हैं कर रहे हैं कर रहे हैं, पहले तो फॉर्मूला। चलिए सॉल्यूशन देखिए, वैसे तो कर रखा है फिर भी मैं यहां करके दिखा रहा हूं। इंटरेस्ट कितने का है सर, इंटरेस्ट सौ दस रुपए ही होगा क्योंकि दस परसेंट वाला है ना, बारह वाला है तो बारह होगा, बारह वाला है तो बारह होगा, तो बारह रुपए interest, one minus T, one minus कितने टी है, जीरो पॉइंट थ्री फाइव, पहले इसको सॉल्व करिएगा, फिर इसमें प्लस कर देंगे, आरवी कितना है सौ माइनस नब्बे और divided by N expected year दस, सेवन, ठीक है अभी कर देते हैं, सौ प्लस में नब्बे डिवाइडेड बाय टू, हाँ करेंगे हंड्रेड करेंगे करेंगे, आपने कहा इसे सेवन कर दिया जाए, सॉल्व करिए, आंसर आ जाएगा। यहाँ पे भी कर ही रखा है देखिए, और इन्होंने क्या किया है आंसर में, ऑल्दो मैंने भी यहाँ हाँ ट्वेल्व करके कर दिया है, ठीक है। क्या 1.4? अच्छा वो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्या आ रहा है आंसर? 9.68 भी ठीक है, 9.705 भी ठीक है। और क्या, हमारा आगे का फ्यूचर वाला खर्चा कम हो गया ना, सेम ही रहा फ्यूचर वाला खर्चा। हाँ जी बताइए डाउट।
Hello sir.
हाँ जी डाउट बताइए क्या है इसमें।
सर ये ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव कैसे आया ये समझ नहीं आ रहा है।
टैक्स रेट है, अगर 35 है, 35% को सॉल्व करोगे तो 0.35 आएगा, टैक्स रेट है ये।
हम्म। Okay sir.
यस शिवानी बताइए डाउट।
सर इसमें जो इंटरेस्ट होता है तो इसमें ट्वेल्व परसेंट दे रखा है, तो हमें परसेंट सॉल्व नहीं करना, सिर्फ ट्वेल्व लिखना है।
इंटरेस्ट 12% है, सौ रुपए पे लगाएँगे ना, फेस वैल्यू 100 है तो 100 पे जब आप 12% निकालोगे ना तो 12 ही आएगा।
अच्छा, और सर जैसे इसमें ये निकालते हैं, मतलब जो ये जब नेट प्रोसीड निकालते हैं तो इसमें जो डिस्काउंट भी लेस करते हैं तो यहाँ पे इंटरेस्ट या कमीशन लेस नहीं करते हैं।
कमीशन भी लेस करते हैं, इस क्वेश्चन में कमीशन था ही नहीं।
अच्छा, और अगर होता तो कमीशन लेस करते हैं, तो इंटरेस्ट नहीं करते यहाँ पे।
हाँ तो वो भी लेस करते फिर। अगर कमीशन होता जैसे पिछले वाले क्वेश्चन में था तो भी माइनस करते, यहाँ पे नहीं है तो नहीं करेंगे हम।
Okay okay sir.
Okay yes Akshay बताइए।
सर एनपी नाइन्टी फॉर्मूले में नहीं लिखा है सर, ये समझ नहीं आ रहा क्यों।
एनपी एनपी
सर
हाँ बताओ,
सर जो फॉर्मूला लिखा है ना आपने ट्वेल्व और फिर ब्रैकेट में one minus zero point three five, उसके अपॉन में आपने एन पी नाइन्टी क्यों नहीं लिखा?
90 क्यों लिखा है? नेट प्रोसीड्स बताया ना, ये रहा ना नेट प्रोसीड्स। कैसे आया? सौ रुपए का था, दस रुपए का डिस्काउंट।
सर आप,
<laughs>
सर आपकी वॉइस ब्रेक हो रही है, एक और बार बता दो।
अब मेरी वॉइस नहीं ब्रेक हो रही है, आपके वहाँ से ज्यादा वॉइस आ रही है। <laughs> हाँ करण बताइए।
सर ये जो इंटरेस्ट है इसमें सिर्फ ये रेट ही लेना है?
रेट, हाँ सिर्फ नहीं, रेट नहीं लिया मैंने। काफी बच्चों को देखो कंफ्यूजन क्या हो रहा है, काफी पूछ रहे हैं अगर मान लो फेस वैल्यू, फेस वैल्यू की बात करें दस रुपए है और इंटरेस्ट मैंने यहाँ पे दे रखा है आपको सपोज करो ट्वेल्व परसेंट, तो जो इंटरेस्ट लोगे ना अब वो दस नहीं लेना, वन पॉइंट टू लेना है। अब क्या लेना है, वन पॉइंट। तो मैंने ये फेस वैल्यू नहीं दे रखा, हालाँकि क्वेश्चन में कहीं दे रखा है सौ, तो सौ के ऊपर बारह परसेंट निकाला है, सीधा वो परसेंटेज नहीं जाता वहाँ पे, वो परसेंटेज निकाला हुआ है, ठीक है।
ओके।
सर जो डिस्काउंट है इस पे, तो, हेलो
हाँ जी बोलिए।
सर जो डिस्काउंट है वो हमें जो ये वैल्यू दे रखी है कंप्लीट, मतलब जो ये टेन लाख दे रखा है इस पे ही निकालनी है, जितना इशू किया उस पे डिस्काउंट निकालने के लिए
ए, एक मिनट, एक मिनट मैं दोबारा रिसीव करता हूँ, पहले इनकी छुट्टी कर दूँ एक बार, फिर मैं अभी रिसीव करता हूँ। अभी मैं पाँच मिनट दो बस मुझे, मैं क्वेश्चन नोटिंग करा दूँ।
ओके सर। ओके।
देखिए ये तो था क्वेश्चन, क्वेश्चन का पीडीएफ आपको फोल्डर में मिल जाएगा। फिलहाल के लिए जो कि ये था हमारा क्लास नोट, जो भी हमारा क्लास नोट है इसके अंदर देखो ये तो नोट नहीं करना, ये तो कुछ था नहीं, ये समझाने के पर्पज से था, फिर भी आपको मैं दे दूँगा। और ये भी नहीं है, मेनली आपका एक क्वेश्चन आज हमने ये कवर किया है। तो आज हमने देखोगे ध्यान से तो स्टार्टिंग में हमने बात की थी कि तीन चीजें सीखनी होती है cost of capital के अंदर, जिसमें से नंबर वन ये सीख चुके हैं। अगली क्लास के अंदर ये भी खत्म हो जाएगा और ये भी खत्म हो जाएगा लगभग लगभग। जब ये तीनों हिस्सा खत्म हो जाएगा इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस कर लेंगे, उसके बाद हम कहाँ पे आएँगे, उसके बाद हम पूरा ओवरऑल निकालना सीखेंगे cost of capital, फिर चैप्टर जाके ये खत्म होगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, आप सभी जा सकते हैं जो ऑफलाइन वाले, ऑनलाइन वालों का जो भी डाउट है वो ले लेते हैं।